आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ब्रेड pakora recipe. ब्रेड की बहुत सारी recipe आपने बनाया होगा। अगर आपको टेस्टी सा कोई pakora खाने का मन है ना, तो आप इस ब्रेड pakora recipe को ज़रूर ट्राई करें। सबको ये बहुत पसंद आती है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालेंगे वन टीस्पून ऑयल, फिर हाफ टी स्पून जीरा, दो ग्रीन चिली, साथ में थ्री मीडियम साइज़ के ऑनियन ऐसे हमने बारीक काट ली है। इसे हम हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्लेम को यहाँ पे हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में ये जो ऑनियन और ग्रीन चिली है साथ में जीरा, इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। तो जैसे ही ये हल्का सा फ्राई हो जाएगी, यहाँ पे हम कुछ सूखे मसाला ऐड करेंगे, जैसे half teaspoon red chilli powder, one four teaspoon हल्दी पाउडर, साथ में हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून सॉल्ट। और यहाँ पे एक मैंने पोटैटो ली है उबली हुआ, साथ में धनिया पत्ता। अच्छे से मिक्स करेंगे। इस टाइम फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। जो पोटैटो है ना, उसे अच्छे से मसाला के साथ मिक्स कर लेना है। जैसे अच्छे से मिक्स हो जाएगी, ये हमारी आलू का जो मसाला है ये रेडी है। इसे हम एक साइड में रखेंगे और यहाँ पे हम ले लेंगे ब्रेड। यहाँ पे जितना pakora बनानी है ना, उसके हिसाब से आपको ब्रेड लेना है और ऐसे जो ब्रेड की किनारा है वो आपको काट करना है। तो यहाँ पे जो ब्रेड के किनारा है वो मैंने काट कर ली है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो आलू का मसाला बना के रखी ना, वो हम ब्रेड में डालेंगे। तो यहाँ पे एक साइड ऐसे आलू का मसाला लगाने के बाद दूसरी और एक ब्रेड इसके ऊपर रखना है और फिर ऐसे इसको पीसेस कर लेना है। ऐसे पीसेस कर लिया है मैंने, देख सकते हैं। यहाँ पे एक बाउल लेंगे, इसमें हम लेंगे थ्री अंडा। यहाँ पे मैं पाँच pakora बनाऊंगी, उसके हिसाब से थ्री अंडा। अंडा में कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही इसको फाड़ लें। अंडे को अच्छे से इस तरीके से फाड़ लेंगे। जैसे अंडे अच्छे से फट जाएगी, फिर यहाँ पे जो ब्रेड है ना, वो हम अंडे में डाल देंगे। अंडे में डाल के इसे अच्छे से अंडा लगाने के बाद फिर यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब में इसे इस तरीके से अच्छे से लगा लेना है। ब्रेड क्रम्ब में इस तरीके से ब्रेड को हर एक साइड घुमा फिरा के अच्छे से ब्रेड क्रम्ब लगा लेनी है। अच्छे से ब्रेड क्रम्ब लगाने के बाद इसे हम फ्राई करेंगे। तो देखिए, अंडे से पहले डालना है और उसके बाद अच्छे से ब्रेड क्रम्ब लगाना है। जितना भी ब्रेड है वो हमने ब्रेड क्रम्ब लगा ली है। ऑयल को हमने बहुत अच्छे से गर्म कर ली है और फ्लेम को अब हमने मीडियम रखा है। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई करना है पहले, और जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगी तब इसकी फ्लेम को आप हाई करें। तो इसी तरीके से पलटते हुए आपको इसे फ्राई करना है। देखिए, इसकी जब एक साइड हल्का सा फ्राई हो जाएगी तब इसको पलटना है और शुरू में इसकी फ्लेम को मीडियम रखना है, बाद में फ्लेम को हाई करना है। तो ऐसे हम इसे पलट देंगे इस तरीके से।
बहुत अच्छी बनती है, बहुत क्रिस्पी और टेस्टी भी होता है। तो इसमें और एक ब्रेड हम डाल देंगे इस साइड पे और इसे हम पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक इसकी कलर डीप गोल्डन ब्राउन नहीं आ जाता तब तक हम इसे पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरीके से हर एक साइड पलटते हुए आपको फ्राई कर लेना है। तो इस तरीके से पलट दे बीच बीच में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसकी जो कलर है ना वो डीप गोल्डन ब्राउन आ चुकी है। तो बस अब हम इसे ऑयल में से अच्छे से निकालें, अच्छे से निकालें ताकि इसका एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो ना जाए। और यहाँ पे निकालने के बाद इसे टिश्यू पेपर में रखें ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो जाए। तो इसी तरीके से आपको इसे निकाल लेना है। सेम प्रोसेस में सारी ब्रेड पकौड़ा हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी ब्रेड पकौड़ा हमने फ्राई कर ली है। इसे कोई भी सॉस या चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इजी recipe देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पे सिक्स यहाँ पे ऑयल को हमने बहुत अच्छे से गर्म कर ली है और इसकी फ्लेम को।